यूपी के गोंडा में एक दर्दाक वारदाच सामने आई है काशीराम कॉलनी के रहने वाले एक कुक की पैसो के लें दिन में दो यूवकों ने हथोड़े मार कर हत्या कर दी हत्या के बाद शव कॉलनी में फेकर फरार हो गए ये रिक्षा चालक की सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव कबजे में ले लिया मामले में कुक की पत्नी ने दो लोगों के खिलाफ हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई है मृतक का नाम बबलू बताया गया है वकुख था पत्नी जोती ने बताया कि तीन दिन पहले इसकी कॉलनी के रहने वाले मैनोदीन और पंत नगर के रहने वाले सलमान से किसी बात को लेकर कहा सुनी हुई थी मंगलवार को बल्लू खाना बनाने कहीं गया था जिसके बाद उसकी हत्या कर दी गई पुलिस ने मैनोदीन और सल्मान को गिरफतार कर लिया है जो हमारे हैस्बेंड है क्या नाम है का है कब जानकारी आपको मिली सुबा छे बजे कहा आप सोती थी किसी पर कोई सक्षा है किसके पर एक लग ते नाम रहते हैं उनके परसा के परसा लड़ाई हुई थी कालर पकड़ी पकड़ान हुई थी पैसा वो लिए हुए तो मारे जब माँग रहते हैं कि पैसा हमें देदे तो यह बोला था भी नहीं देपाएंगे थाना को त्वाली नगर के अंतरगत काशी राम कॉलोनी से सुबा लग वक आठ वजे एक मृत शरीर देखे जाने की सूचना आई थी सूचना पाते ही मौके पे तुरंट गया जाया गया और वहां पे फील्ड उनिट और डॉक स्कॉर्ट को बलाया गया तो मृतक की पहचान बलू कश्यव जो की वही के निवासी थे के रूप में हुई और डॉग हमको उसी घर के अंदर एक सिल्वट्टे पर लेकर के गया और एक हथोड़ा जिस पर खून लगा हुआ था हमें इस चीज की संभावना लग रही है कि वह जो खून है वह मृतक का ही है इसकी जांच करने के लिए सब सेंपल जो है उनको एफसल रिपोर्ट के लिए भेजा जा रहा है